नमस्कार दोस्तों, ये एआई सिस्टम जो है आपको अपने सिस्टम के अनुसार ना चलाए, उससे पहले आप इसके सिस्टम को जान लें, जो कि एक ओरिजिनल सिस्टम है हमारे यूनिवर्स का, उसे आप समझेंगे तो आप उसको अपने अनुसार चला सकते हैं, यानी एआई सिस्टम को, ठीक है। और जब आप एआई सिस्टम के द्वारा चलने लगेंगे तो आप उस सिस्टम को नहीं चला पाएंगे, यानी एआई सिस्टम से ऊपर होने के लिए हमको सारी चीज़ों को जानना ज़रूरी है, इसलिए हमने इस टॉपिक को बताया है, स्टार्ट किया है, ठीक है। ये रेडियो वेव इसलिए हम हमने स्टार्ट किया है क्योंकि आप बहुत गहरे में देखेंगे तो ये सारे सिस्टम जहाँ पे हमने छः का यहाँ पे बताया है कि जैसे radio, television, broadcasting, WiFi, wireless fidelity system, Bluetooth, satellite application including GPS, radar, ठीक है, cellular voice and data, data शब्द यहाँ पे मैंने कोष्टक में कर दिया, जीपीएस भी कोष्टक में किया है। ये सारे सिस्टम इसी वेव पे हो रहे हैं। अब ये रेडियो वेव कैसे बना, कौन बनाया, किसने बनाया, यानी वेव तो हमारे अनुसार बन जाता है कम ज़्यादा, जैसे हम अपने हार्ट पल्स को कम ज़्यादा करते हैं उसी हिसाब से वेव के आकार भी चेंज हो जाते हैं। वेव मतलब तरंग होता है कि जैसे आप किसी भी ठहरे हुए पानी में आप कोई भी कंकड़ मारते हैं तो उसमें किस बड़े छोटे कंकड़ को या उसमें डाले हैं उसी हिसाब से उसमें जो वेव रिलीज होता है, तरंग, वो उसके आकार के अनुसार वो जो है अपना चेंज कर लेता है, ठीक है, मतलब वेव जो है चेंज हो जाता है। तो ये थोड़ा मोटा मोटा हम आपको समझा रहे हैं कि जो सॉलिड मतलब जैसे सबके ब्रेन जो माइंड होते हैं, माइंडसेट अलग अलग होते हैं, सबको समझने में प्रॉब्लम होती है, लेकिन सबको जानना बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए हम इसको इजी करने के लिए हम तमाम तरीके से इसको जो है एक इजी ऑप्शन निकालते हैं कि जो ऐसे यस या नो इस तरीके से कोई समझ सके। तो ऐसे हमने जो है यहाँ पे कुछ चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए हम निकाले हैं। जैसे यहाँ पे हम बात करेंगे सबसे पहले हार्ट की। ये हार्ट हमारा बाएं साइड में है, ठीक है। ऐसे यहाँ पर देखें सबसे ऊपर जो है टॉप साइड पे क्या है हमारा लॉजिक, लॉजिक क्या है लेफ्ट, और इमोशन क्या है राइट, ठीक है। ऐसे करेंगे तो ये एंगल इस इस हिसाब से सेट होता है, ऐसे ही काम करता है। ये अलग बात है कि हम बाद में बताएंगे, क्योंकि अभी इस चीज़ को अगर हम आपको थोड़ा सा अगर गहरे में नहीं बताएंगे तो आपकी इच्छा नहीं होगी कि हम इसके बारे में और डीपली जानें। जब आप थोड़ा थोड़ा इस किसी चीज़ को समझेंगे तो और भी आपको एक उत्सुकता पैदा होगी जानने की, समझने की, तब हमको बताने में वो सारी चीज़ें इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखें जैसे 60 सेकंड में बहत्तर बार, यानी इसका जो धड़कन है होता है। अब इसी को अगर कन्वर्ट करेंगे, एक एग्जांपल लिए हैं क्योंकि इस समय 60 से 100 तक हो गए हैं ये बीट, हमारे जो हार्ट बीट है।
यहाँ पर देखें, जैसे ये हमारा साठ सेकेंड में बहत्तर बार, अब एक सेकंड में ये वन पॉइंट टू बार, यानी टाइम टाइम मतलब बार मतलब हुआ कि जैसे एक, दो, तीन, तो ये जितने बार हैं, ये समझ लीजिए जैसे ये 1.2 हुआ तो ये हो गया 1.2 हर्ट्स, ठीक है। इसको अगर इसकी मापने की इकाई जो होगी मेजर करने की, वो हर्ट्स में नापा जाता है, ठीक है। अब अब आते हैं नेक्स्ट, साठ सेकंड ये बराबर ये जो है सिक्सटी टाइम सेम, ठीक है। अब इसी साठ में अगर साठ बार किसी का हार्ट अगर मतलब जितना ये सेकंड है उतने ही जो है ये बीट है, तो ये एक स्पेशल माना जाता है। जैसे किसी किसी साधु या कुछ ऐसे लोग होते हैं जो ध्यानवान का काम करते हैं, उनका सिक्सटी सेकेंड सिक्सटी टाइम हो जाता है। अगर उस समय हार्ट बीट देखा जाएगा तो सेम हो जाता है। अब आ जाता है लॉजिकल बात। अब देखिए इसमें हमारा जो ब्रेन होता है, ब्रेन का जो है ये ब्रेन वेव होता है, इसके तरंग होती हैं जो इसके स्टेज होते हैं। जैसे यहाँ से देखेंगे पॉइंट फाइव यानी आधा से और फोर हर्ट्स, ये स्टार्टिंग है। ये ब्रेन का जो इसमें अल्फ़ा बीटा गामा थीटा ये सब जो स्टेज होते हैं इसके गामा, तो ये सबके जो है फ्रीक्वेंसी होते हैं जिसे बोलते हैं ब्रेन वेव, ठीक है। अब इसी ब्रेन वेव को अगर हम लें यहाँ पे सेवन पॉइंट फोर्टीन हर्ट्स, ये अल्फ़ा ब्रेन है। जैसे लोग जानते होंगे, जो इसके अगर गूगल करेंगे तो भी आपको ये मिल जाएगा। ये हो सकता है अंक में थोड़ा सा डिफरेंस हो, लेकिन seven point fourteen alpha brain कहा जाएगा ये wave, alpha wave, brain wave. अब इसका अगर जो है फ्रीक्वेंसी मैचिंग अगर देखा जाए, ठीक है, तो कोई भी अगर इस स्टेज में काम करता है, इस स्टेज में अपने माइंडसेट को रखता है, तो इसका सिंक जो है इन्वर्स से होता है। इन्वर्स मतलब नेचर, प्राकृत। अब इसका भी आपको अगर ये न मालूम हो तो इसका भी एक फ्रिक्वेंसी होता है। जैसे मैंने इसके पहले वाले वीडियो में बताया था कि हमारे धरती का जो है ग्रेविटेशन फ्रिक्वेंसी चेंज हुआ है, ठीक है। ग्रेविटिक मतलब होता है जैसे हम इसको पकड़ के रखे हैं, अब इसमें अगर इसके शक्ति में वीकनेस आएगी तो ये उतना ही लूज हो जाएगा ये, ठीक है, लूज होना शुरू हो जाएगा। तो हमारी जो ग्रेविटी है, वजन है, भार है, ये पृथ्वी के ग्रेविटेशन की वजह से पूरा बंधा पड़ा है। अब इसमें अंतर कैसा है, अब यहाँ पर देखें, ये जैसे ये ब्रेन वेव है और ये हमारा seven point eight three hertz यहाँ से लेकर एट यानी तेरह हर्ट्स तक, यानी थर्टीन हर्ट्स तक ठीक है। ये अर्थ का रोटेशन यानी इसका जो है ग्रेविटेशन होता है, जो फ्रीक्वेंसी होती है अर्थ की, पृथ्वी की, ये रोटेट होता है। जैसे इस समय जो मूवमेंट होता है, जैसे मान लीजिए ऐसे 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 ये कंपन से ऐसे घूमता है, इसे आप देख नहीं पाएंगे, जान नहीं पाएंगे, लेकिन इसके वेव को ये मेजर किया जा चुका है और इसे आप देख सकते हैं, इसे भी गूगल करके, ठीक है। लेकिन इसी की स्पीड अगर और तेज़ हो जाएगी तो ये जो कंपन ऐसे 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 हो रहा है, ये बहुत फास्ट हो जाएगा आने वाले समय में। अब इतना हम नहीं कह पाएंगे, जितना जानते हैं तो इसको समझें। अब ये जो फ्रिक्वेंसी है इस इस ब्रेन से ये सिंक करेगा नेचर से। अब इसमें जो भी काम होगा आपका, ये टोटल जो है नेचुरल होगा, ठीक है। अब आ जाता है बात कि इस समय देखते होंगे सबसे ज़्यादा कहीं कहीं जो डीजे और किसी किसी हार्ट के वेव से उसमें मतलब डिफरेंस आने से कुछ हार्ट अटैक हो रहे हैं, कुछ लोगों के जो है बेचैनी, घबराहट, टेंशन, ये सब सारी चीज़ें वेव डिस्टर्ब होने से होता है। और ये सब कुछ रेडियो फ्रिक्वेंसी को अगर आप समझेंगे तो बहुत क्लियर समझ में आएगा, क्योंकि आप देखते होंगे एक मशीन आई है जो हार्ट पल्स को यानी हार्ट पंप को जो बैलेंस करने का काम करता है, जिसे बोलते हैं पेस मेकर मशीन, ठीक है। ये हार्ट का पंपिंग सुधारने का वाली मशीन है, ठीक है। ये अंदर जो है ऑपरेशन करके लगाया जाता है, जैसे किसी किसी के जो है हार्ट पल्स मैच नहीं करते या उसे वो उसके धड़कन डिस्टर्ब हो गए हैं, तो इसके हिसाब से उसे मैनेज कर लिया जाता है। अब अब देखिए यहाँ पे, अब ये जब मशीन लग जाएगी तो यहाँ पे एक आर्टिफिशियल वो फिक्स हो गया कि उसके अनुसार ही उसे बैलेंस करके रखेगा, ठीक है। और वैसे क्या है कि हमारे थॉट्स और हमारे जो और भी इंटरनल सिस्टम है, अगर वो ठीक से काम ना करें, जो जैसे हमारे उसमें देखते होंगे कोई भी डिवाइसेस होता है उसमें वायर गए होते हैं, उसके ट्रैक होते हैं पीसीबी पे, लेयर होते हैं, उसमें ट्रैक में कहीं भी कार्बन आ जाए या कहीं भी कुछ भी अगर लीकेज है, ड्राई है या ब्लॉक्ड है या ओपन है, तो ये सब सारे सिस्टम ऐसे हमारे अंदर हैं कि जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बना हुआ डिज़ाइन है कि अगर कहीं भी किसी भी जो हमारे नसों में या कहीं भी इसे वायर समझें, अगर प्रॉब्लम आता है तो इसके जो है इफ़ेक्ट उस उस जगह पे पड़ते हैं जहाँ के लिए वो सप्लाई गई होती है। तो इन सब सारी चीज़ों को हमको समझना चाहिए, इसी के अनुसार ये जो है आर्टिफिशियल चीज़ें बनाई गई है। अब आर्टिफिशियल हमारे अनुसार जो है काम करने के लिए बना है या किसी चीज़ को सुधारने के लिए। तो ऐसे हमको भी अपने सिस्टम को समझना चाहिए, क्योंकि अगर हम ही जो लोग हैं कि अपने सिस्टम को समझ कर दूसरे एआई सिस्टम को डिज़ाइन किए हैं, ठीक है, तो हमको उस सिस्टम में ना आके हमको उस सिस्टम को समझना और उस सिस्टम के ऊपर ही रहने की ज़रूरत है, तभी इस सिस्टम को हम कंट्रोल कर पाएंगे। अगर सिस्टम ही हमको कंट्रोल करेगा तो ये हम, हम जो है सिस्टम के इंटरनल घूम जाएंगे, ठीक है। तो ऐसे ही सारी चीज़ों को समझना बहुत ज़रूरी है, इसलिए हमने थोड़ा सा हिंट दिया है कि इसे और गहरे में ले जाने के लिए, इसलिए हमने यहाँ से थोड़ा सा निकाला, वहाँ से थोड़ा सा निकाला, इसलिए बताया है कि एक ठोकर दिए हैं आपको कि आप अपने हार्ट को समझें, आप अपने ब्रेन को समझें, इस अर्थ, अर्थ पे जो धरती पे है, पृथ्वी पे है, इस चीज़ को समझें, ये कैसे काम करता है, ठीक है। ये ऐसे ऐसे आप जब इस सारी चीज़ों को जानेंगे तो स्वयं पे अपना जो है वो ये महसूस होने लगा कि हम कौन हैं, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं अपने होने का राज़ी नहीं रहते हैं, दूसरे जैसा बनने की कोशिश पे ही सारे डिस्टरबेंस होते हैं। जो हमारे मैनुअल सिस्टम डिस्टर्ब होते हैं वो दूसरों के इफेक्टिव पे होते हैं, क्योंकि स्वयं पे जो जैसा है बना है उस पे अगर राज़ी होने का मतलब होता है कि जैसे देखिए कोई भी डिवाइसेज है, सैमसंग हुआ, एलजी हुआ, या अदर जो जितने भी ब्रांड आए हैं ये मोबाइल के, एप्पल हुआ, ये समय समय पे अपडेट देते हैं, ठीक है। तो ऐसे हमारा भी जो सिस्टम बना है ये भी समय समय पे अपडेट आता है। देखिए समय समय से दांत चेंज होते हैं, समय समय पे ब्रेन के जो समझने की शक्ति है वो चेंज होती है। ऐसे ऐसे कब किसको किस समय कौन सा सॉफ्टवेयर दे के अपडेट करना है, कैसे कैसे आगे जाना है, कब क्या बताना है, क्या समझाना है, ये सारी चीज़ें इंटरनल ये यूनिवर्स से जुड़ी हैं। क्योंकि सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं रेडियो वेव को जानना, क्योंकि रेडियो वेव को यूज किया जा रहा है तो देखिए रेडियो किसने बनाया, क्योंकि यूज़ तो हमको जब ये हमको ये केवल मालूम हुआ ना कि रेडियो वेव है कि उस पर हम कोई भी इलेक्ट्रिकल सिग्नल जैसे बोलते हैं तो बोलते हैं तो इसमें भी एक ऊर्जा है, इसमें भी एक वोल्टेज है कि हम जितना तेज़ बोलते हैं वो कन्वर्ट होके ऐसे ऐसे वहाँ पे वहाँ तक जाएगी, जितना इसमें जो है शक्ति होगा, जितना एनर्जी होगा, उसके बाद वहाँ पे जाके ये वेव कमज़ोर हो जाएगी, वीक हो जाएगी। अब इसे और एम्पलीफाई करके जैसे हम बड़े साउंड में या हार्न के द्वारा दूर तक इसे वॉइस को ले जाना हो तो उसे इलेक्ट्रिकल वेव के द्वारा और एम्पलीफाई करना होगा इस छोटे से शब्द को। अभी शब्द में बोला गया, अगर इसमें एनर्जी ना होती तो कैसे ये एम्पलीफाई होता, कैसे इसमें वोल्टेज और सिग्नल के जो मेजरमेंट करके और सारे ग्राफ को देख देखिए तो ये सब कैसे बना, किसने बनाया इस सिस्टम को। क्योंकि ये जो बोल रहे हैं हम एज ए स्पेस, अब स्पेस जिसने भी डिज़ाइन किया होगा, इसमें एनर्जी है। एनर्जी ना होती तो ये हमारे शब्द जो है एक वेव के रूप में कैसे कन्वर्ट होते। इसे आप बहुत गहरे में सोचिए, समझिए, क्योंकि अब इसे जो है अगर आर्टिफिशियल रूप दिया जाए तो हमारे वॉइस को रिकॉर्ड करके इसे और भी बहुत बड़े उस पर जो है हम वॉइस के तौर पे सुन सकते हैं, जान सकते हैं, समझ सकते हैं, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ को बहुत गहरे में समझना ज़रूरी है, क्योंकि ये हमारा रेडियो वेव भी बताता है कि ये पूरा यूनिवर्स एक सिस्टम है। और सिस्टम कोई भी होता है तो जैसे हमारे स्कूल के सिस्टम होते हैं, हमारे कंपनी के सिस्टम होते हैं, हमारे कोई भी सिस्टम जो बनते हैं तो सिस्टम का एक दायरा होता है कि उससे बाहर ना जाना, उसके अंदर रहना। तो ऐसे ही ये सिस्टम है कि सारे सिस्टम को हम समझते हैं तो इस सिस्टम के अनुसार जब रहते हैं, जीते हैं, तो इसका जो है एक अलग बात होती है, ठीक है। तो इस सिस्टम को जानना ज़रूरी है और इससे पकड़ में आएगा, ठीक है। ये हमारा रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग, क्योंकि अगर बोलते हैं तो भी वो इलेक्ट्रिकल वेव है, सोचते हैं तो भी इलेक्ट्रिकल वेव है, क्योंकि ये हमारा जो हार्ट पल्स है, इससे जो है हमारी जो मैग्नेट बनती है, ठीक है, ये इमोशनल ब्रेन, ऐसे करेंगे तो आपको समझ में आएगा, इमोशन का काम करता है और लॉजिकल एक अलग है। तो लॉजिक और इमोशन दोनों मिलके इस वेव को डिज़ाइन करते हैं। इसी वेव के अनुसार ये नेचर से सिंक होता है और नेचर एज ये यूनिवर्स, उसी के अनुसार सारे काम सही से होते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि बहुत थोड़ा सा मैं बताया हूँ और ये आगे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जानने के लिए, क्योंकि अगर इसमें हमारे अगर इलेक्ट्रिकल ये वेव ना होते या ये इलेक्ट्रिकल जो इससे हमारी एनर्जी से ये बॉडी ना चलती तो ये सिस्टम काम ना करता है, क्योंकि ये एक जो है इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जो हमारे हार्ट पल्स को कंट्रोल कर रहा है। अब यहाँ तक अगर ये मशीनें काम कर सकती हैं कि हमारे हार्ट पंप को अपने अनुसार ये स्विच करा सकती हैं, ऑन ऑफ करा सकती हैं, पंपिंग करा सकती हैं, तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसमें हम भी एक इंस्ट्रूमेंट ही हैं, ठीक है, उस कुदरत को कुदरत का बनाया हुआ, ठीक है, जो दुनिया का सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों, और देखते रहिए।